जालेंजी एक्साइवी के हम देखते हैं ठाउसन को शो कर रहा है सी एप जो है वह नाइन राइन तैन को आई वी जो है वह फॉर को शो कर रहा है तो यह इडियों बन गया 14 और वह बन गया एमसी एम नाइंटीन नाइंटीन फॉर्टीन फिप्स लार्किन के अब हमारी पॉइंट चल रही है कह रही है कि इन्होंने जो नजारा अपनी आँखों से देखा है कुछ बेतर्तीब लाइनों का वो लाइने जो खड़ी है और जंग में जाने के लिए तैयारिया कर रहे है जोसलोंग बड़ी बेतर्तीव लंभी लंभी याने स्टेंडिंग एस पेशंटबी लेकिन बड़े सबके साथ करें एससे मौला विला पार्क की टिकटे लेने के लिए वहां खड़े यहां लोग इतनी लाइन लगा के खड़े ओ जाते हैं वहां पर खड़े हैं दा क्राउंड ओफ हैट्स वहां पर सिर्फ मुझे हैट्स ही दिखाई दे रहे हैं दसन और जो सूरच है और यह जो मौस्टैचिज जो ते तो यह रख लेते थे अब तो इन्हों ने अच्छी क्लीन शेप्स करवा दी है वो जो चेहरे थे आरकेक फैसिस पुराने चेहरे पुराने चेहरे अब यहां पर बुढ़े लोग भी मजूद थे देखे नौजवान तो जाता ही जाता है रहे किसी चीज में शिरकत करने के लि ना लेकिन दुमु सकुरार है कैसे मस्कुरा руह और नरक होते हैं गीत गार्टै ऑज़े सबीजव फो बम आहीं तो इतनी सारे इंड दिया वानघ्व शौश होरह मद्धम पर गए बिलीच्ट कपड़े को साफ कर देती है अब यहां मद्धम पर गए है इस्टैबलिश्ट नेम्ज वो जो नाम थे ना जो दुकानों के लिखे गए थे वो मद्धम पर चुके हैं ओन दा सन ब्लाइंड्ज सन ब्लाइंड्ज यानि सूरच की वज़ा से वहां पहुंच रही अपने नाम लिखवा रहे हैं तो यहां की हालत यह है कि जनाब उनके नाम खत्म होगे दा फैदरिंग एंड़ सौवेरियंस और फैदरिंग सौवेरियन होती है हुकूमत दे करना और फैदरिंग होते हैं वह पैसा जो अब तक्रीबं अपनी अफादि खो देती है बाद उकात होकूमते आती हैं वह सिकाचेंज कर देती है कुछ ऐसी सेनेरियों भी चल रहे हैं और डार्क लोथ चिल्डरन और गहरे पहने बच्चों ने गहरे गहरे रंग के कपड़े पहने हुए एट फले और खेलते बिर रहे हैं बच्चे बेखबर हैं उन बच्चे जो कहता है इतने गहरे कपडों के अंदर मुल्बूस मुल्बूस है कांट आफ्टर किंग्स और कुइंस और नाम उनको पुकारा जाता है मलका ऐलिजबत कैके या वह लेक्जांडर क्या था एक्पार जाता है यानी बादशाहों पर उनके नाम रखे गया हम भी तो ऐसे ही करते ना चुनते हैं बड़े-बड़े नाम चुनते हैं तीन एड्वर टाइजमेंत यह जो पतली चादरें जो थी जिन पर इस्तहारात लगे हुए थे इस्तहार लगे हुए थे लेकिन वह हो वो मुड़ गये थे पतली चादरे थी न में लिखिये हुए थे ना जो बैनर्स पे इस्तहारात लगे हुए थे वो भी जल गए थे उनके नाम वहां से संबर्ण की वाजा से लेकि जो पतली चादर पे कुछ अड़टाइजमेंट लगी हुए थी हवाने उन चादर को जैसे बड़ा इस्तहार आजकर लगा तो टू लैक्ट वह इस से कि शराब खाने और तमाकू नो की नोशी की अड़े बड़े खुले थे जनाब किसी को बढ़वा नहीं थी इन चीज़ों की ये सारा उसने स्नेरियों दिखाया हमें जहां पर वो लाइन में ख़रा है अब आजए दूसरी तरफ दूसरी तरफ दिखा रहा है एक और फ्लॉवरिंगरास किसए साथवन कetrी सायर me चुके घास हुगाती है न जल्दी वहां पर जो नाम लगे हुए थे ना उनके आगे flowering grasses आगई थी घास आगई थी उनकी आगई इतनी ज्यादा जिसे गहते है ना extra घास बेतर्तीब उड़ गई थी भी हमने बेतर्तीब घास वहाँ भी देखी है ना Mr. Blini में भी कि वहाँ पर बेतर्तीब घास कोई काटने वाला नहीं था यहाँ पर भी वही चाल रहा है इतनी घास आगई है कि पीछे के बोर्ड चुप गई है एंड फील्ड और यहाँ पर जो खेट थे शैडविंग जिनके साए जो थे ना डॉम्स डे लाइन जैसे लग रहे थे कि आखरत के दिन की गलियों का मनजर दे रहे हैं इतना सुनाटा एतनी उंसान के डॉम्स डे लग रहा है डॉम्स डे वो यह आतना आखरत का दिन बन गया अंडर वी इट स रेस्ट लेस्ट साइलंस और यहाँ पर जो गंदम की इलाक कि लिए कानों में ठूस रहा था लेकिन युवे कहता है ऐसी खमोशी थी कि वो मुझे बेचैन कर रही थी डा डिफरेंटली ड्रैस्ट सर्वेंट्स अब यहां पर वह मुलाजम थे जिनके कपड़े मुख्लिफ रंगों के थे ताइनी रूम्स वो रह रहे थे छोटे-छोट कमरों में इन हीूज हाउसिज बड़े-बड़े मालकों ने मुलाजमों को टाइनी कमरे दे के रखा हुआ था और वो भी मुख्लिफ लिबास दे दिये पहले जो मुलाजम होते थे सेम कपड़े पहन के आते थे जी डियूटी पे आगे मुलाजम कपड़े पहन के आए हैं शेफ ने शेफ वाले पहन लिए ड्रावर ने ड्रावर वाले पहन लिए जो कोई और भी उनका माजम है उसने क्लीनर ने क्लीनर वाले पहन लिए लेकिन अब उनने वो सारी लोजमात खतम कर दिया हर कोई मुख्लिक लिबास पहने हुए है चोटे-चोटे-चोटे कमरे हैं गर्द पर रहा है, क्योंकि गाओं में ये लोग अगर चले गई हैं रहने के लिए अपने शहरों के घर छोड गए हैं तो शहरों के घरों में जो लम्बी गारियां थी वो गाओं पे नहीं जा सकते थी क्यों गाउं में तो इतनी अच्छी कोई सरक बरक नहीं बनी होई थी ना तो लेमोजीन बाहिर वहां जीन इलाकों में छोड आएंग है डस्ट से बुरे खाल में पड़ी है और इसकी खातिर लोग कितना कुछ कबाते थे लेकिन अब यह है कि यह भी बेकदरी का शिकार है कि लोगों को इस चीज़ की भी कदर नहीं रही कोई शौक नहीं रहा या उनके पास से इतना महोल ही नहीं रहा कि शेहरों में रहें गाउबरी को की बंब का गॉला हीना आकर लागे घाए गाउं में चलते हैं ना लाइट होएगी ना किसी को पता चलेगा यहां पर बादी है कि नहीं ऐसा ही होता है जंगों में अक्सर का करता है कि लाइप सॉफ कर दें कहीं कोई आपको खत्रा ना हो नेवर सची नौसंस कहता है ऐसी मासूमियत नेवर बिफोर और सिंस ना मैंने पहले देखी ना इप तक देखी इतने मासूम लोग अपना सारा कुछ छोड़ चार के आके ऐसे लाइनों में लग गए कंट्री यार्ड में जाकर देखो तो वहां भी वैसी बे रहो हरवी फैली फैली हुई थी यह यहां पर इसने बहुत बड़ी आईरनी शो कर दी क्योंकि आईरनी तो यह अपनी हर पॉइम में दिखाते हैं कहते हैं मैंने नहीं देखी ना कभी देखी और ना कभी देखूंगा और इसने क्या कर दिया इसने अपने आपको बदल दिया किसके साथ माजी के साथ इसने इन लोगों ने अपने आपको माजी के हिसाब से बदल दिया विदाउट आवर्ड एक लबज नहीं कहा इन्होंने हमारे पास ये शेहनशायत है हम ये क्यों छोड़के जाएं हकूमन में का हर बंदे को आना है जंग में हिसा लेना है सारे के सारे लगे हैं लाइन में एक लफ़ नहीं अपने मूँ से बोले ये होता है पॉस ये पॉस हमेशा आपको ना सोचने का मोखा देता है यहां पर राइटर चाहता है कि अब आप सोचो वेटिंग फर वोड़ों में आपको ऐसे बड़े पॉस मिलने वाले हैं दा मैं लीविंग दा गार्डन्स टाइजी वह अदमी जो छोड़ जाते थे इन गार्डन्स को अच्छे साफ सुतरी खालत में थाउजन्स ओफ मैरिजिस हजारों वो शादियां जो की गई थी दुल्हें वापस नहीं आए हमने वो कौनसी बड़ी थी वो एक आपकी ना माने का दस सल होगे बाप तो आए नहीं मैं कहीं और ही कर लूँ जनाब अपना रिश्टा फिक्स कर लूँ अब यहां पर हजारों शादियां ऐसे बरबाद हो के यह थाउजन्स ओफ मैरिजिस लास्टिंग एट लिटल वाइल लांगर लास्टिंग क्या कर रही थी अब व के असरात में दुबारा देखना नहीं चाहता जंग के बाद जो मातम है वो मुझे दुबारा दिखाई ना दे पता है दस मिलियन से ज्यादा लोग मर के थे यहां पर और कई हवातीन बेवा हो गई थी कई हवातीन के शोहर ही वापस नहीं आए और जब वापस आए तो दे देखी है और ना ही कभी देखूं